इकतीस जनवरी 2021 को CTET के हुए पेपर का प्राथमिक स्तर के मैथ का सलूशन देखते हैं। पहला क्वेश्चन था, गणित के शिक्षण अधिगम पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव होने की संभावना न्यूनतम है? का सही Answer होगा छात्रों के गलत उत्तरों के पूरे हल देना। अगला प्रश्न, रोहित ने अनुभव किया कि वर्ग एक समचतुर्भुज और एक आयत दोनों ही है। वह वैन हील के मानस चिंतन के कौन से चरण पर है? का सही Answer होगा स्तर एक। अगला प्रश्न पूछा गया था, किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होती है। पूर्ण संख्या के इस गुण को इस प्रकार उल्लेखित किया जाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि
जैसा कि हम जानते हैं, समरक नियम दो पूर्णांकों का योग या गुणा हमेशा पूर्णांक प्राप्त होता है, यही समरक नियम है। क्रम विनिमय नियम, जैसे दो संख्याएं ए में बी को जोड़ें या बी में ए को जोड़ें, ये हमेशा बराबर आता है। दो संख्याओं गुणा ए गुणे बी करें चाहे बी गुणे ए करें, ये हमेशा बराबर आता है। साहचर्य नियम योग का होता है। मान लीजिए तीन संख्याएं ए बी और सी हैं, बी और सी को जोड़कर ए जोड़ें या ए और बी को जोड़कर सी जोड़ें, हमेशा मान बराबर आता है। इसी तरीके से गुणा का होता है, ए गुणे बी गुणे सी, बी गुणे सी का गुणा करके ए का गुणा करें या ए में बी का गुणा करके फिर सी का करें, हमेशा बराबर आता है। वितरण नियम, मान लीजिए एक संख्या ए है, ये बी प्लस सी, तो ए बी के साथ वितरित हो जाएगा और सी के साथ, यानी ए गुणे बी प्लस सी गुणे ए। निरसन नियम, ए प्लस बी, यदि ए प्लस बी बराबर बी प्लस सी है, ये बी कट जाता है, यानी आ जाएगा ए प्लस सी, ए बराबर सी, ए बराबर सी, इसी को निरसन नियम कहते हैं।
सही Answer होगा समरक गुण। अगला प्रश्न है, गणित के शिक्षण अधिगम के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसका Answer होगा गणितीय ज्ञान की रचना में संस्कृति और संदर्भों की कोई भूमिका नहीं है। अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर संख्याओं को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? इसका सही Answer होगा ए और बी।
अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर गणित पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू अत्यंत महत्वपूर्ण है? इसका सही Answer होगा गणित को बच्चों के जीवन के अनुभवों का भाग बनाना। अगला प्रश्न है, गणित की प्रकृति के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसका सही Answer होगा प्राथमिक स्तर पर गणित प्रत्यक्ष है और कल्पनाओं की आवश्यकता नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित क्रियाकलापों में से किससे विद्यार्थियों में त्रिविम विवेचन विकसित होने की सर्वाधिक संभावना है? इसका सही Answer होगा चौपड़ आकृतियों को पहचानना। अगला प्रश्न है, बच्चों को भिन्न की संकल्पना पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से क्या अत्यंत उपयुक्त है? इसका सही Answer है किजीनेयर छड़ें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से संख्या तीन का प्रयोग क्रमसूचक भाव में हुआ है। इसका सही Answer होगा मैं इस इमारत की तीसरी मंजिल पर रहता हूँ, इसी से क्रमसूचक भाव पता चल रहा है। क्रमसूचक भाव का मतलब होता है कि उसका हम क्रम बता सकें कि वो किस क्रम में है। अगला प्रश्न है, शुद्ध कथन की पहचान करिए। इसका सही Answer होगा किसी आकृति का आकार उसके परिमाप का निर्धारण करता है, यही सही Answer है। अगला प्रश्न है, गणितीय पाठ्यक्रम के संबंध में शुद्ध कथन को पहचानिए। इसका सही Answer होगा बीजगणितीय विचारों की नींव प्राथमिक स्तर पर डाली जा सकती है, यही सही Answer है। अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर त्रिभुजों की अवधारणा का परिचय देने के संबंध में शुद्ध कथन को पहचानिए। इसका सही Answer होगा बच्चों के समक्ष सभी प्रकार के त्रिभुज व अन्य आकृतियां भी प्रस्तुत करानी चाहिए। अगला प्रश्न है, एक विभाजन के प्रश्न में भाजक भागफल का पाँच गुना है और शेषफल का दो गुना है, यदि शेषफल पाँच है तो संख्या क्या है? जैसा कि हम जानते हैं कि
जैसा कि हम जानते हैं यहाँ भाज्य होता है, यहाँ भाजक, यहाँ भागफल, यहाँ शेषफल। अब प्रश्न दिया है कि भाजक भागफल का पाँच गुना और शेषफल का दो गुना है, यानी यदि शेष पाँच है, शेष पाँच है तो इसका दो गुना भाजक है यानी दस हो जाएगा
और भागफल का पाँच गुना है, तो यानी भागफल कितना रहा होगा? दो, तभी पाँच गुना होगा। अब हमें भाज्य पूछा है, यानी ये संख्या कौन सी है, तो हम निकालते हैं इसका गुणा करके इसको जोड़ देते हैं, यानी दस दूनी बीस, पाँच पच्चीस, यही हमारा भाज्य आ जाएगा, यही संख्या है।
इस तरह से हमारा सही Answer होगा ट्वेंटी फाइव। अगला प्रश्न पूछा गया था, पाँच क्रमागत संख्याओं का योग बीस है, प्रथम तीन क्रमागत संख्याओं का योग क्या है?
पाँच क्रमागत संख्या का मतलब अगर हम एक संख्या यक्स मानी तो अगली संख्या यक्स प्लस वन, उससे अगली यक्स प्लस टू, उससे अगली यक्स प्लस तीन और यक्स प्लस चार, यानी इन सब का योग दिया है बीस है, यानी इसको जोड़ेंगे तो पाँच यक्स दो एक तीन, तीन छः चार दस बराबर बीस दिया है। यहाँ से यक्स बराबर आ जाएगा बीस में से दस गया दस बटे पाँच यानी दो, यक्स का मान दो, यानी संख्या हो गई दो तीन चार पाँच छः। अब इसी प्रथम तीन का योग पूछा था तो चार तीन सात दो नौ हो जाएगा हमारा।
इस तरह से सही Answer नौ होगा। अगला प्रश्न, एक वर्ग के रूप में तार 144 सेमी स्क्वायर का क्षेत्रफल घेरती है। यदि इसी तार को एक आयत के रूप में मोड़ा जाए तो इसकी लंबाई 16 सेमी है, तो कितना क्षेत्रफल घेरा जाएगा? तो सबसे पहले हम
तार को मोड़कर एक वर्ग बनाया गया है और उसका क्षेत्रफल दिया है, यानी ये तार को मोड़ा गया है, इसका क्षेत्रफल 144 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है। तो इसकी भुजा यहाँ से आ जाएगी 12 सेंटीमीटर, यानी ये बारह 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 बारह। अब इसको आयत के रूप में परिवर्तित किया जाता है। इसकी लंबाई दिया है सोलह सोलह, तो अब इसका परिमाप कितना है अड़तालीस, ये दोनों मिला कितना हो गया बत्तीस, घटा देंगे यानी सोलह, तो यानी आठ चौड़ाई हो जाएगी आठ आठ। अब इसका क्षेत्रफल पूछा है तो क्षेत्रफल हो जाएगा सोलह गुणे आठ बराबर एक सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर।
इस तरह से हमारा सही Answer होगा 128। अगला प्रश्न, निम्न भिन्नों में सबसे बड़ी और सबसे दूसरी सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है? पाँच बटा छः, तीन बटा चार, एक बटा दो, दो बटा तीन, तीन बटा पाँच।
सबसे पहले हम हर का लसा लेते हैं, इसका लसा आ जाएगा साठ, छः दहा में साठ दस पच्चीस पचास, चार पंद्रह तिया पैंतालीस, दो तीस एकम तीस, तीन बीस, बीस दूनी चालीस, पाँच बारह, बारह तीन छत्तीस, यानी सबसे बड़ी ये है, फिर दूसरी सबसे बड़ी ये, यानी संख्याएं कौन कौन सी हो गई पाँच बटा छः और तीन बटा चार।
इस तरह से सही Answer हो गया पाँच बटा छः और तीन बटा चार। अगला प्रश्न, अस्मिता विद्यालय की गोष्ठी में साढ़े आठ एम पे से पंद्रह मिनट पहले पहुंची। वो अपने सहकर्मी से आधा घंटा पहले पहुंची, जो कि गोष्ठी के लिए चालीस मिनट की देरी से पहुंचा। गोष्ठी का निर्धारित समय क्या था? गोष्ठी मतलब मीटिंग। तो सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं।
अस्मिता विद्यालय साढ़े आठ ए एम से पंद्रह मिनट पहले पहुंचने का मतलब वो पहुंची आठ पंद्रह पे। आठ पंद्रह पे वह विद्यालय पहुंची और उसका सहकर्मी से आधे घंटे पहले पहुंची, यानी उसका सहकर्मी आठ पैंतालीस पे पहुंचा, जो कि गोष्ठी के लिए चालीस मिनट की देरी से पहुंचा। चालीस मिनट देरी से पहुंचने का मतलब गोष्ठी का समय रहा होगा आठ बजकर पाँच मिनट, तभी वह चालीस मिनट देरी से पहुंचा।
हमारा सही Answer होगा आठ बज के पाँच मिनट। प्रश्न, एक सेंटीमीटर गुणे एक सेंटीमीटर वाले अड़तालीस छोटे वर्गों को कुल कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है कि परिणामिक क्षेत्रफल अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो?
कहने का मतलब वर्ग का अड़तालीस डिब्बे हैं, स्क्वायर हैं, एक क्रॉस एक का, उसको हम कितनी तरीके से सजा सकते हैं कि उसका क्षेत्रफल अड़तालीस रहे। यानी हम अड़तालीस को अगर लिखना होगा तो एक और अड़तालीस में लिख सकते हैं, यानी एक एक का डब्बा ऐसे करते करते हम अड़तालीस तक जा सकते हैं। ये है एक सेंटीमीटर, ऐसे आएगा अड़तालीस, इसका क्षेत्रफल अड़तालीस। इसी तरीके से हम ले सकते हैं दो और चौबीस, यानी दो लाइन ऐसे कर सकते हैं, ऐसे ऐसे ये जाएगा चौबीस तक, यानी ये चौबीस हो गया, ये दो, इसका भी क्षेत्रफल अड़तालीस है। इसी तरीके से तीन और सोलह ले सकते हैं, चार और बारह ले सक-, ले सकते हैं, और इसी तरीके से छः और आठ ले सकते हैं, यानी कुल पाँच मान संभव हैं।
इस तरह से सही Answer होगा पाँच। विद्यालय की सभा में एक कक्षा के विद्यार्थी का एक पंक्ति में खड़े हैं। दोनों सिरे से रूही का उन्नीसवां स्थान है। उस कक्षा में कुल कितने छात्र उपस्थित हैं?
कहने का मतलब रुई आगे से उन्नीसवें स्थान पे है। उन्नीसवें स्थान पे होने का मतलब इसके आगे अट्ठारह लोग रहे होंगे। अब पीछे से भी उन्नीसवां स्थान है, यानी इसके पीछे भी अट्ठारह लोग होंगे। अट्ठारह यहाँ पे, अट्ठारह यहाँ पे और एक ये, कुल कितने लोग हो गए? सैंतीस।
इस तरह सही Answer सैंतीस।
अगला प्रश्न, एक संख्या सौ के आधे से अधिक है, यह छः दहाई से अधिक है और आठ दहाई से कम है, इसके अंकों का योग नौ है, इसका दहाई का अंक इकाई के अंक का दोगुना है, संख्या क्या है? इस प्रश्न को हल करने के लिए हम ऑप्शन को देखते हैं। तो नीचे वाली लाइन से पता चलता है कि दहाई का अंक इकाई के अंक का दोगुना है, यानी चौथे स्तंभ में तीन छः तीन से दुगना है, इसलिए हमारा सही आंसर हो जाएगा तिरसठ। अगला प्रश्न, विभिन्न स्टेशनरी वस्तुओं की दरें नीचे दी गई हैं। हमसे पूछा है कि एक पैकेट क्रेयॉन, दो पैकेट पेंसिल, एक पैकेट स्केच पेन, एक कैंची, चमकीले कागज़ की पाँच सीटें और एक पैकेट सजावटी स्टिकर का दाम कितना होगा। यहाँ पर हम इन सबको जोड़ लेते हैं। इस तरीके से हमारा सही आंसर हो जाएगा सौ दशमलव पाँच। अगला प्रश्न, एक रेलगाड़ी पटना से तीस मई दो हज़ार बीस को तेईस चालीस पर चलती है और मुंबई एक जून दो हज़ार बीस को पाँच पंद्रह पर पहुंचती है। रेलगाड़ी की यात्रा का कुल समय कितना है?
प्रश्न को हल करते समय एक बात का ध्यान रखें कि मई का महीना इकतीस दिन का होता है। तो ट्रेन तीस तारीख को चली तेईस बजकर चालीस मिनट पर, इकतीस तारीख तक तेईस बजकर चालीस मिनट तक चौबीस घंटा हो गया। फिर यहाँ से बारह बजने में रात का बारह बीस मिनट यहाँ, फिर सुबह पाँच पंद्रह पे पहुँची एक तारीख को। यहाँ पे पाँच घंटा पंद्रह मिनट ये, बीस मिनट ये, कुल कितना हो गया चौबीस पाँच उनतीस घंटा बीस मिनट ये, पंद्रह ये, पैंतीस मिनट।
इस तरह से हमारा सही आंसर हो गया उनतीस घंटा पैंतीस मिनट। अगला प्रश्न, पाँच अंकों वाली संख्या में सौवें स्थान का अंक दस हजारवें स्थान के अंक का तीन चौथाई है और दसवें स्थान का अंक सौवें स्थान के अंक का दो तिहाई है। दसवें स्थान का अंक सबसे छोटी अभाज्य संख्या का वर्ग है और हजारवें स्थान का अंक एक अंक वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या है। यदि इकाई स्थान का अंक सबसे बड़ी एक अंक वाली विषम संख्या है तो संख्या क्या है? यहाँ पर हम देखते हैं कि दसवें स्थान का अंक सबसे छोटी अभाज्य संख्या का वर्ग है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, इसका वर्ग चार है, यानी दहाई के स्थान पर चार कहाँ पे आ रहा है? ऑप्शन तीन में आ रहा है। यही हमारा आंसर है।
अगला प्रश्न, सत्रह हजार आठ सौ तिरसठ पाने के लिए आठ हजार आठ, आठ हजार अट्ठासी और आठ हजार आठ सौ आठ के योग में से क्या घटाना होगा?
यानी आठ हज़ार इस संख्याओं के जोड़ में से मान लीजिए यक्स घटाएंगे तो इतनी संख्या प्राप्त होगी। अब इसको जोड़ लेंगे तो नौ चार दो इतना माइनस यक्स बराबर सत्रह आठ तिरसठ, यक्स उधर चला जाएगा, ये घट जाएगा, यानी चौबीस हज़ार नौ सौ चार में से सत्रह हज़ार आठ सौ तिरसठ घटाएंगे, यही यक्स का मान प्राप्त हो जाएगा। यानी इसको घटाएंगे कितना आ जाएगा, सात हज़ार इकतालीस। यही हमारा Answer है।
अगला प्रश्न, सोलह लीटर धारिता वाली एक बाल्टी पूर्ण रूप से पानी से भरी हुई है। बाल्टी के इस पानी को छोटे छोटे बर्तनों में भरा जाना है। बाल्टी में भरे समस्त पानी को एक मग द्वारा पचास बार पूर्णतः भरकर छोटे छोटे बर्तनों में स्थानांतरित किया जाता है। मग की धारिता क्या है?
बाल्टी सोलह लीटर की है। सोलह लीटर का मतलब हो गया एक लीटर में एक लीटर में एक हज़ार एम एल होता है, तो सोलह लीटर में सोलह गुणे एक हज़ार इतना एम एल हो गया। अब पचास बार में मग द्वारा भरा जाता है, इसका मतलब एक मग में इतना आएगा, इतना एम एल। इसको हल करेंगे एक बीस यानी तीन सौ बीस एम एल।
अगला प्रश्न, एक टैक्सी का मीटर पहले दो किलोमीटर की यात्रा के लिए पचास रुपये का भाड़ा दिखाता है। उसके बाद प्रति किलोमीटर की यात्रा के लिए सोलह रुपये का भाड़ा दिखाता है। मंजू ने अपने घर से रेलवे स्टेशन तक की यात्रा के लिए दो सौ अट्ठावन रुपये किराया दिया। उसके घर से रेलवे स्टेशन की दूरी कितनी है?
पहले दो किलोमीटर के लिए वह पचास रुपये लेता है, उसने कुल दो सौ अट्ठावन रुपये दिया, यानी दो किलोमीटर का पचास रुपये दे दिया, यानी बचा दो सौ आठ। दो सौ आठ रुपये वह सोलह के हिसाब से देगा, तो कितनी दूर ले जाएगा, सोलह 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 यानी तेरह किलो, तेरह किलोमीटर यहाँ, दो किलोमीटर यहाँ, कुल हो गया पाँच पंद्रह किलोमीटर।
अगला प्रश्न, इस प्रश्न का सही Answer होगा दूसरा।
अगला प्रश्न, गणित के शिक्षण अधिगम संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया वांछनीय है? इसका सही Answer होगा
संकल्पनाओं की अंतर्दर्शी समझ को प्रोत्साहित करना चाहिए।
अगला प्रश्न, इसमें पूछा गया है कौन सा बिंदु बंद सिरे वाले हैं और कौन सा खुला। बंद सिरे का मतलब जिसका Answer फिक्स है, बाकी जो बच गया वह मुक्त सिरे वाले प्रश्न होंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं ए और सी बंद सिरे वाले प्रश्न हैं और बी और डी मुक्त सिरे वाले प्रश्न हैं।